को स्टार्ट करें फिर लीने इनिकटीस के आगे के टॉपिक्स को मिस्टेनियस एक्सरसाइज में कुश्चन तैन तक कवर हो चुका था कुश्चन तैन तक कवर हो चुका था मिस्टेनियस एक्सरसाइज में और कुश्चन 11 से हमें कंटिन्यू करना है ठीक है Q11, पढ़िये वेटा Q11 को Q11 को पढ़िये Our solution is to be kept between 68 degree Fahrenheit and 77 degree Fahrenheit What is the range in temperature in degree Celsius If the Celsius Fahrenheit conversion formula is given by F is equal to 9 upon 5C plus 32 Question का मतलब तो के लिए रो गया होगा न Solution को जिस temperature range में रखा जाता है वो temperature range यहाँ पर हमें given है और वो range यहाँ पर Fahrenheit में given है 68 degree Fahrenheit से लेका 77 degree Fahrenheit तो हमें यह बताना है Celsius में Celsius में range क्या होगी और जो conversion formula हमें दिया है Conversion formula का मतलब है Fahrenheit को Celsius में convert करने का या Celsius को Fahrenheit में convert करने का यह formula है upon 5C plus 32 तो बहुत simple सी problem है यह देखिए जो रेंज यहाँ पर हमें given है 68 से लेकर 77 degree तक यह range Fahrenheit की ही तो range given है क्योंकि temperature जो दिया है यहाँ पर वो Fahrenheit में दिया है 68 से लेकर 77 तक अब जो conversion formula Fahrenheit का है वो क्या है तो F को हम इस formula से यहाँ पर replace कर लेंगे F को हम replace कर लेंगे 9C upon 5 plus 32 और यह 77 बताईए वेटा कोई doubt Fahrenheit की range given थी temperature की और F की जो value थी वो value को हमने यहाँ पर लगा दिया हमें जो temperature की range निकानी है वो Celsius में निकानी है इस तरह की problem को कल हमने solve करा था यहाँ पर बीच में केवर C रह जाए ऐसा कुछ करना होगा सबसकर पहले यहाँ पर 32 को हटाएंगे उसके बाद 5 को हटाएंगे फिर 9 को हटाएंगे इन दोनों को हम एक साथ भी हटा सकते है 32 को हटाने के लिए इस पूरी inequality में हमें क्या करना पड़ेगा subtracting तो पूरी equation से 32 को हम subtract करेंगे 68 माइनस 32 लेस देन यहाँ पर यह 32 कैंसल हो जाएगा 9C अपॉन 5 लेस देन इसमें 77 माइनस 32 के लिए रोगी है बिटा तो बता है यह क्या मिला 68 माइनस 32 9C अपॉन 5 लेस देन अब इसके बाद हमें denominator से 5 को eliminate करना है या पहले आप चाहें तो 9 से divide कर ले कुछ भी कर सकते हैं पहले तो dividing by 9 9 से divide करने पर यह हो जाएगा 4 less than C upon 5 less than 5 और finally इस 5 को हटाने के लिए पूरी equation को हम 5 से multiply करेंगे जब 5 से multiply करेंगे तो यह बनेगा 20 और यह बनेगा 25 fine तो हमें करना क्या था यहां पर range find करनी थी temperature की degree Celsius में तो degree Celsius में temperature की range कितनी आई between 20 degree Celsius to 25 degree Celsius के लिए रहे तो एक सिंपल सी प्रोग्लम थी conversion formula दिया था फेरन हाइट में range गिवन थी Celsius में निकालना था है any doubt any doubt okay तो next question पर आएंगे अब जो यह वाला question आपके सामने देख रहा है यह question बहुती ज्यादा बहुती ज्यादा important है समझे लिए question exam में आया करता है बहुत अच्छी तरह से question को पैणा है उसके बाद इस question को समझना है very important question question number 12 question number 12 solution of 8% boric acid is to be diluted by adding a 2% acid solution to it resulting mixture is to be more than 4% but less than 6% boric acid if we have 640 litre of 8% solution how many litre of 2% solution will have to be added question का बत्तर clear हो गया बेटा अभी समझाएंगे diagram बना कर तो question में हमें क्या दिया देखिए boric acid का एक solution दिया है तो मान दो यहाँ पर हमें इस container में boric acid का एक solution दिया हुआ है अब जो यह solution यहाँ पर हमें दिया है बोरिक एसिड का इसमें बोरिक एसिड का concentration कितना है मतब इसमें बोरिक एसिड की amount कितनी है 8% इसकी quantity कितनी है मतब जो यह mixture दिया हुआ है यह कितने liter दिया हुआ है बेटा लिखा तो है तो हमें एक mixture दिया है 640 लीटर जिसमें boric acid का जो concentration है वो है 8% अब क्या करा जाता है इसे हमें करना dilute dilute का क्या मतलब है जो concentration 8% है वो कम होगा dilute करने के लिए हम इसमें boric acid की एक solution एड़ कर रहे हैं ये boric acid की एक solution इसमें हम एड़ कर रहे हैं तो मान लो ये वाली कितनी solution को हमने boric acid की इसमें एड़ कर दिया इसमें जो boric acid हमें दिया है उसका concentration कितना है बत्तब इसमें boric acid कितना है 2% अब इसकी quantity कितनी है इस solution की quantity कितनी है मतलब ही कितने लीटर solution है अरे वही तो निकालना है 1% बोरीक ऐसिट को dilute करते है 2% बोरीक ऐसिट solution डाल कर डालने के बाद जो mixture बनेगा उसमें concentration 4% से जादा होगा लेकिन 6% से कम होगा अगर हमारे पास 640 लीटर solution है जिसमें 8% concentration था तो ये बताना है 2% concentration की कितनी solution को add करा तो हमने यहाँ पर मान लिया ये X लीटर की solution को add करा मतलब इस solution को हम इसमें मिला रहे हैं और मिलाने के बाद जो भी mixture बना तो ये मान लो हमने मिला दिया और मिलाने के बाद इतना mixture बन गया अब हमसे ही कहा जाता है जो ये mixture बना है इसमें बोरिक एसिड का concentration 4% से तो जादा होगा लेकिन 6% से कम होगा जब हमने इसमें एक्स लीटर मिला दिया तो पहले quantity 640 लीटर थी और मिलने के बाद ये जो total quantity हाँ पे बनी ये कितनी बन गई x प्लस 640 लीटर के लिए अलुआ गेटा बता हो तो मैं शॉट में जो डेटा नोट करा फिर से बता दूँ एक solution हमें दी थी 640 लीटर इसमें बोरिक एसिट की मात्रा 8% थी हमसे कहा गया एक ऐसी solution को इसमें add करना है जिसमें बोरिक एसिट का concentration 2% हो तो कितने लीटर ये हम इसमें add करेंगे जिससे की ये वाला concentration गिर करके 4% से लेकर 6% के बीच में रहा है जिसमें बोरिक एसिट का concentration 8% था और हम एक ऐसी solution को यहाँ पर add कर रहे हैं जिसमें बोरिक एसिट का concentration कम है तो lower concentration की solution जब इसमें डाली जाएगी तो इसका concentration भी तो गिरेगा वही हमें बताना है कितने लीटर solution को हम इसमें add करें जिससे की add करने के बाद जो concentration आए final solution में वो 4% से जाता हो लेकिन 6% से कम हो अब मैं समझता हूँ हर point बिल्कुल clear हो गया होगा तो बेटा अब हो जाए solution की बात solution में हमें क्या करना है हमने assume कर लिया x-liter solution को इसमें add करा जाएगा जो हमने यहाँ पर डाइग्राम में पूरा mention कर दिया है 2% concentration की x-liter solution को add कर रहे हैं तो फिर भी लिख दो एक बात लेट x-liter solution of 2% boric acid be added तो add करने के बाद क्या होगा concentration गिरा और वो 4% से लेके 6% के बीच में होगा तो equation जो हमें हाँ पर बनानी है यह equation हमें concentration के basis पर बनानूं है concentration के basis पर समझे कैसे बेटा इस वाली solution में जो यह 6 40-liter था वन मिनट लेट x-liter solution of 2% be added यह हाँ पर लिख रहता वही है जो हाँ पर मेंचन करा फिगर में वही है बीच पर से पर से पर लिख रहता वे लिख दो चाहो तो देखिए बेटा तो जो final equation बनेगी वो concentration की बनेगी कैसे बनेगी समझेगा इसमें boric acid का concentration था 8% मतलब 640 का 8% हमने इसे यहाँ पर एड़ करा तो इसमें concentration क्या था 2% x-liter का बेटा कितना परसेंट 2% अब यह हमने दोनों को मिला दिया मिलने के बाद हमारा mixture बना जो हमारा mixture बना उसकी total quantity कितनी हो गई 640 लिटर पहले से था x-liter को हमने और add कर दिया यानि total quantity कितनी बनी x प्लस 640 लिटर और जो यह total quantity है इसमें concentration 4% से ज़ादा होना चाहिए तो यह जो total concentration आया that is greater than 4% फिर से एक बार बता दूँ हम यहाँ पर concentration find कर रहे है इसमें concentration 8% था इसे हमने add कर दिया इसमें concentration 2% था तो यह मिल करके क्या आया total concentration आया अब जो total concentration है यह greater होगा किस से greater होगा 4% से greater होना चाहिए अब 4% किसका होगा resulting mixture कही तो होगा resulting mixture का क्या मतलब है जब हमने 640 लीटर में x लीटर को add कर दिया तो total quantity mixture की कितनी आही x plus 640 ओके तो अब इससे हम आगे proceed करेंगे सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सबके denominator में 100 चमक रहा है तो multiplying by 100 बहुत अराम से calculate करना है 100 से पूरी equation को हमने multiply कर लिया है और इस तरह से हमने यहाँ पर 100 को हटा दिया है अब थोड़ा सा equation और reduce हो सकती है सब में मुझे लग रहा 2 भी कौन है तो अब 2 से भी divide कर लो जब हम 2 से divide करेंगे तो यह आ जाएगा 640 into 4 plus x greater than x plus 640 multiplied by 2 किलियर बेटा अब तो क्या रहे गए इसमें करने लाइग इसे multiply यह तो हम बहुत कर चुके हैं प्रैक्टिस यह multiply कर लो bracket open कर लो मतलब यहाँ से x निकालना है x बताना कितना आ रहा मुझे लिए multiply करके बता दो गेटा ठीक है 2 5 6 0 plus x greater than 2 x plus एक मिनट यह भी हार देकर एंट्री मार रहे हैं हाँ 1 2 8 0 अब इस वाले x को यहाँ पे लाओ उसको वहाँ पे ले जाओ है जल्दी से करो या 2 5 6 0 minus 1 2 8 0 1 2 8 0 ही आएगा तो यहाँ पर आएगा 1 2 8 0 is greater than x यानि हम इसे लिख सकते हैं x less than 1 2 8 0 अभी वेटाइक मेंट और यह बन चुकी है equation number 1 clear यह रखो अराम से previous page लीजे नोट कीजे बहुती अच्छा interesting question है देखिए और इसलिए question important है ओके बेटा डन ओके बीजे Watch बीजे हुआ के बीजे हुआ के दीजे लीजे बड़े आगे हो गया बेटा नोट हो गया नोट यह भी लगी गाटानी तो यह हमने एक condition को फॉर्म करा था क्योंकि यहाँ पर condition क्या दे रखी थी concentration 4% से ज़ादा होगा लेकिन 6% से कम होगा अब second condition को फॉर्म करने में देखें फिर से समझ लो यहां पर यह तो ऐसी रहेगा क्योंकि यही तो total concentration है इसमें 8%, इसमें 2%, जब हम add करेंगे तो add करने के बाद ही हमें total मिला और अपकी बार यह less होगा, किस से 6% से, 6% किसका होगा, resulting mixture का होगा और resulting mixture का क्या मतलब है, x plus 640 liter, तो अब हम बनाएंगे second equation 640 liter में 8% का concentration, x liter में 2% का concentration और अभी एक concentration होगा, less than 6%, 6% बेटा किसका होगा, total quantity का ही होगा और total quantity का मतलब है, x plus 640, फिर से वही करना है, पहले 100 को हटा देते हैं 640 multiplied by 8, plus 2 into x less than, 6 multiplied by this one, ठीक है, और अब यहाँ पर, 2 सब में दिख रहा है, तो पूरी question को यहाँ पर, 2 से divide कर लेना, dividing by 2, तो यह आएगा, 640 multiplied by 4 plus x less than, 3 multiplied by x plus 640, अब इसके बाब मैं समझता हूँ, बहुत ही simple step रह गए होगे, multiply बगरा करके, यदि से x को निकाल के बतातो, कितना है रहा है बेटा, यह multiply कर लेना, यह multiply कर लेना, x को एक तरफ ले जाना, और बहुत easily तरीके से solve हो जाएगा, तो यह कितना रहा है बेटा, multiply करके 2, 5, 6, 0, plus x less than 3x plus how much, इसको अधर ले जाके minus कर देना, तो minus करके कितना बचेगा, less than 2x or 320 less than x, जिसका मतलब होगा, x greater than 320, तो इससे previous जो result आया था, first equation है, और जो यह वाला result आया, यह second equation है, अब दोनों को हम मिला देते हैं, from equation number 1 and equation number 2, बताईए क्या मतलब हुआ, x यहाँ पा 320 से greater होगा, 1,2,8,0 से less होगा, इसका मतलब है, 320 less than x, less than 1,2,8,0, मतलब जो solution add करी जाएगी, वो solution की quantity क्या होगी, greater than 320 but less than 1,2,8,0, बताईए, any doubt? तो यह बहुत ही important question था, फिर से बतादू, यहाँ पर एक काम हम भूल चुके हैं, और वो यह important लिखना न भूल गए थे, तो अब इसमें लिख दीजिएगा, very important. Now, आगे बढ़ेंगे और next question को करेंगे, जो next वाला question है, यह भी इस तरह के concentration वाला question है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर आपको कुछ चेंज दिखेगा, तो यह read कर लीजेगा, और यह है NCERT का question number 13. How many litre of water will have to be added to ethne litre of, ethne litre of 45% solution of acid so that the resulting mixture will contain more than 25% but less than 30% acid content. हमारे पाद सो mixture दिया है, उसकी quantity इतने litre है, इसमें acid का concentration 45% है, इसमें water को add करा जाता है, यह बताना है कितना water, कितने litre of water इसमें add करें, कि add करने के बाद concentration 45% से जादा हो, लेकिन 30% से कम हो. सबसे पहले, दोनों question का difference की तो समझा जाए, इस वाले question में हम इस solution को add कर रहे थे, concentration को decrease करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर concentration 8% था, इस वाली solution का concentration 2% था, lower concentration की solution जब यहाँ पे add हुई, तो concentration decrease ही तो होगा, लेकिन इस वाले question में, concentration को decrease करने के लिए, क्या add कर रहे हैं? Water, ठीक है? वहाँ पर जिस solution को add किया था, उसमें भी boric acid का concentration था, यहाँ पर concentration को decrease करने के लिए, simple water add कर रहे हैं, तो अब इस पूरे question को, figure से भी हम समझेंगे, यह हमारे पास यहाँ पर दी है, एक solution जिसकी quantity है, 1, 1, 2, 5 लीटर, और इसमें जो acid का concentration है, यह concentration है, 45% का, हमने इसमें, water को add करा, यह बताना है, कितना water यहाँ पर add करा जाएगा, जिसे हमने मान लिया है, यहाँ पर x लीटर, और बेटा जब हम water को इसमें add कर देंगे, तो add करने के बाद, जो total mixture बनेगा, वो कितना हो जाएगा, एक्स प्लस, 1125, और जब यह water इसमें मिल जाएगा, बताना है कितने लिटर मिलाया, तो मिलने के बाद, क्या होना चाहिए, जो acid का concentration है, वो greater होना चाहिए, किससे 25% से, लेकिन less than होना चाहिए, किससे 30% से, clear, तो इस तरह की, ऐसे बना कर, short में जल्दी clear हो जाता है, तो इस समझ लेना बेटा, यहाँ पा थोड़ा सा change है, change क्या है, इससे पहले वाले question में, इसका भी concentration था, लेकिन यहाँ पे तो simple water रेड़ हो रहा है, concentration है ही नहीं, 25% concentration, और 30% concentration, acid का कब मिलेगा, जब हम इसमें water को add, करेंगे, तो एक statement लेखे लेखे, x liter of water is added so that concentration lies between 25% से लेकर 30% अब देखिए बिटा, क्या होगा देखिए, तो कहने का मतलब यह है, इस वाली solution में, 45% का concentration था, यह 45% का concentration, 1125 लीटर में था, तो इस तरह समझो, जो concentration होना चाहिए, यह concentration, 25% से लेकर, 30% के बीच में, होना चाहिए, यह को में निकालना है, कितने लीटर हम इसमें, add करेंगे की, concentration इसके बीच में रहेगा, अब यह बताओ बेटा, 25% कंसेंट्रेशन कब हुआ, जब हमने इसमें, water को add करा, यानि, 25% कंसेंट्रेशन किसका निकलेगा, क्योंकि 25% तो तभी होगा, जब water को add करेंगे, तभी तो गिरा concentration, तो इसका मतलब यह है, कि 25% कंसेंट्रेशन, रिजल्टिंग मिक्शर का होगा, अभी जो कंसेंट्रेशन दिया है, वो केबल 45% दिया है, किसका दिया है, ओरिजल्टिंग मिक्शर का, जितने quantity हमें, इस तार्टिंग में given थी, यानि की, 1, 1, 2, 5, फिर less than 30%, अच्छा, तभी होगा, जब हमने इसमें water को add करा, मतलब, X plus 1, 1, 2, 5 का तो clear हो गया, इस तरह यार रखेंगे, concentration इसके बीज में रहेगा, अभी concentration इतना है, किसका ओरिजनल मिक्शर का, 25% तभी होगा, जब water को add करा, यानि 25% 25% concentration, और 30% concentration, ये दोनो, resulting mixture के होंगे, water को add करने के बाद, तो ये हमारी, बन गई है main equation, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले इन दोनों को solve, फिर इन दोनों को solve, तो सबसे पहले हम इन दोनों को solve कर रहे हैं, ये और ये, next page पर आते हैं, 25% of X plus 1125 is less than 45% और 45% का मतलब है, यहां पर 1125 का 45%, 100 से divide करेंगे, multiply करेंगे, तो ये वैसे इसना cancel भी करते हैं, वही करा जाता है, multiply बगर लेकिन हमने कर दिया, और अब यहां पर इससे और reduce कर सकते हैं, multiply करके, कहां पर बेटा, ये X करतों दिया है, अपर आड़, नहीं होगा, 45 सुनिए, 45% concentration, तो तभी था ना, जब हमारे पास इतने लेटर solution थी, भई जब हम X को add करेंगे, तो करने के बाद, तो वो concentration गिरेगा ना, पानी add कर रहे हो, तो concentration तो कम हुआ, 45 कैसे रह जाएगा, तो बेटा ये ना, 25 से divide हो जाएगा, तो 25 से divide करने के बाद, आएगा, X plus 1, 1, 2, 5 is less than, इसे 25 से divide कर देना, और 25 से divide करके, ये 45 मिलेगा हमें ना, इन दोलों को यार, multiply कर दो, 1 में 25 को कर जाके, minus 4 को बता दो, कितना आने वाला है, X less than, X, OK, X less than 900 आना चाहिए, simple calculation के लावा, कुछ भी नहीं है, सब को बेटा मिला 900, अब हम, next वाली relation को solve करेंगे, मतलब इन दोनों को, अब हमें solve करना है, 45%, 1,1,2,5 का, less than, 30% of, X plus, 1,1,2,5, तो 100 से multiply करेंगे, यह 100 cancel होगा, अस तरह cancel out नहीं करते हैं, ध्यान रखना, तो 100 से हमने multiply करा, और 100 को cancel कर दिया, तो 45 multiplied by, 1,1,2,5 less than, 30 multiplied by, X plus, 1,1,2,5, अब यार, थोड़ो बहुत यहां पे cancel कर लो ना, सब हलका फुलका देखो, किस से divide हो सब्सक्ता हैं, 15 से divide कर लो, 15 से divide कर लें, तो 15 से divide करने के बाद, 3 multiplied by, 1,1,2,5 less than, 2 multiplied by, X plus, 1,1,2,5, बताएंगे, X कितना आ रहा है, X, बेटा, X greater than, 562.5 मिला होगा, तो बेटा, दो equation बन गई, यहां पर X इस से greater है, यहां पर X इस से less than है, अगर हम इन दोनों से result निकालें, from equation 1, and equation 2, तो इसका क्या मतलब हुआ, X lies between, 562.5 से लेकर, 900, तो हमें, कितना water add करना है, इस से ज़ादा, लेकिन इस से कम, ओके, चले मैटा, next question में, next question में, ओके, आ गए, पढ़िए next question, और, दो बहुत ही अच्छे question में को cover कराए, देखते हैं, वहला question में क्या है, question number, 14, IQ of a person is given by the formula, IQ को निकालने का formula दिया हुआ है, MA upon CA into 100, अब ये MA क्या है, MA का मतलब होता है, mental age, CA क्या है, CA का मतलब होता, chronological age, फिर हमें दिया है, IQ अगर, 80 से लेकर, 140 के बीच में है, एक, 12 एयर, के चिल्डरन की, तो हमें बताना है, mental age की range क्या होगी, mental age की range क्या होगी, chronological age, इसका मतलब हो गया है, 20 एयर, क्योंकि एक तरह से, present age होती है, करना क्या है, IQ की range, IQ की range, 80 से लेकर, 140 के बीच में दे रखी हैं, यह दे रखी हैं, हम यहाँ पर, IQ का formula लगा दें, तो यह हम यहाँ पर, IQ के formula को एक्लेस कर रहे हैं, MA, divided by CA, multiplied by 100, less than, equal to 140, अब बेटा, जो CA है, वो यहाँ पर 12 है, CA को भी लगा दो, तो अब हम CA की value को put करेंगे, यह हमें 12 given है, इससे आजाएगा, MA upon 12, multiplied by 100, less than, equal to 140, हमें करना क्या है, mental age की range निकानी है, मतलब यहाँ से जो तुमें दिख रहा है, MA इसकी value निकानी है, सबसे पहले काम करो, 100 से कर ले, divide, ठीक है, 100 से divide कर ले, dividing by 100, तो जब हम यहाँ पर 100 से divide करेंगे, यह को बन जाएगा, 0.8, less than, equal to mental age, less than, equal to, इसे divide करके बनेगा, 1.4, और नीचे यहाँ पर था, 12, ठीक है, अब फाइनली, multiplying by 12, multiplying by 12, तो 12 इंटू एट 96, यानि यह तो 9.6 आ जाएगा, और यह mental age की range निकल रही है, यह देख लो बेटा, 12 इंटू 1.4, तो mental age की जो range है, वो IV that lies between 9.6 से लेकर 16.8, सभी को clear हो गया होगा, बहुत simple सा question था, understand? अब एक काम करते हैं बेटा, तो यह हमने question कर लिए, अभी हमारे सामने एक question और है, कहां से आया यह वारा question, इसके लिए आप जान सकते हैं, यह है हमारा example number 20, एक और, बहुत बढ़िया question, क्योंकि ऐसे हमने concentration वारे question आज कर लिए हैं, तो इस question को भी कर लिए हैं, पढ़ लेते हैं जल्दी से, पढ़ लेते हैं जल्दी से, 600 लीटर, का solution है, इक्जाम्पिल 20, नहीं दिखा, इक्जाम्पिल 20, 600 लीटर की solution है, जिसमें acid का concentration बेटा दिया है, 12%, बना दो फिगा, ये solution हो गई, 600 लीटर की, और इसमें ये हो गया acid का concentration, अब बताना है, कितने लीटर, acid solution एड करी जाएगी, जिसमें concentration, 30% का है, तो ये हमने मान दिया, x लीटर एड करी जाएगी, और इसमें concentration, 30% का है, एड करने के बाद, जो acid content होगा, वो acid content, acid content का मतलब, जब हम इसमें ये add कर देंगे, तो total quantity कितनी बनेगी, x प्लस 600 बनेगी, तो इसमें acid content कितना होना चाहिए, 15% से greater, but less than, 18%, देगे, question वही पोरिक असेड वाला है, उसमें क्या था, lower concentration की solution डाल रहे थे, अब इसमें जिस solution को add कर रहे है, इसका concentration 30% है, अगर ये solution को यहाँ पर add करोगे, तो 12% से concentration बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, तो यहीं बताना है, कितना add करा जाए, जिससे की concentration बढ़के, 15 से लेकर 18% के बीच में रहे, question मैं समस्ता हूँ, बोरिक ऐसे की करने के बाद, ये पूरी तरह clear हो गया, होगा, हो गया बेटा, तो वैसे तो हमने हाँ पर लिख लिया है, फिर भी अगर आचा है, तो आप लिख सकते हैं, एक्स लीटर ओफ 30% solution is added, अब देखिए, कैसे बनाएंगे equation, फिर से वही बात, बात हो रही है concentration की, इसका concentration निकालो, इसका concentration निकालो, 600 लीटर में concentration है 12% का, इतने लीटर में concentration है 30% का, अगर हम इन दोनों को add कर देंगे, तो add करने के बाद, किस से greater होना चाहिए, 15% से greater होना चाहिए, 15% किस का होगा, resulting mixture का होगा, जब हम दोनों को मिलाएंगे, जब दोनों को मिलाएंगे, तो mixture की total quantity कितनी हो जाएगी, x प्लस, 600, clear? तो बेटा, ये solve करने का तरीका, तो मैंने आपको बताया न, कुछ मुश्किल काम नहीं है, 100 को हटाना, फिर वैसे करके solve करना है, तो एक पाम करते हैं, equation को form कर लेते हैं, इसे आप solve करेंगे, तो ये एक equation आपको मिल जाएगी, और second equation हम बना लें, second equation कैसे बनेगी, इस side तो वही रहेगा, वही का मतलब है, 600 liter में, जो concentration था, ये 12% का था, हमने x liter और add कर लिया, जिसमें concentration 30% का था, अब दोनों को add करने के बाद, जो total concentration आएगा, ये कम रहना चाहिए, किस से कम रहना चाहिए, 18% से कम रहना चाहिए, और 18% किसका होगा, resulting mixture का होगा, resulting mixture का मतलब है, 600 plus, x, ठीक है बेटा, तो मैंने क्या करा है, दोनों condition को form कर लिया, solve करने का वही method है, जैसे usable, normal ही हम इसे solve करते थे, अभी दो question भी करके लिखाए, जब दोनों solve हो जाएंगे, तो मिला करके इसके answer को बना दीजिए गा, तो यहाँ पर हमने इस तरह की problem को solve कर दिया, और examination point of view से यह problem बहुत जादा important है, बोरिक असिड वाला question या फिर यह वाला question यह दोनों ही question, very important, अच्छी तरह से question को कर लीजिएगा, तो यहाँ तक किसी का point out है बेटा, बोरिक अच्छी तरह से question को कर लीजिएगा,